Hello everyone, Abhijit here. Well पूरे naruto में हमें कई सारे जुत्सु देखने को मिलते हैं, naruto के रासेंगन से लेकर शिकामारू के शैडो पोजेशन जुत्सु तक, एंड ये सभी के सभी काफी स्ट्रॉन्ग है। वेल ये इतने ही पावरफुल नहीं है कि हम इन्हें स्ट्रॉन्गेस्ट जुत्सु बोल सके, क्योंकि ये प्लेसेस कुछ ऐसे जुत्सु ने पकड़ रखी है जो कि फॉरबिडन है। सो ऐसे कौन से दस जुत्सु हैं जो कि सबसे पावरफुल होने के साथ फॉरबिडन भी हैं naruto सीरीज के, not Boruto. Cursed seal of heaven and earth, also called Orochimaru's cursed seal, एक ऐसा कर्स सील जो सामने वाले बंदे को अपना स्लेव बना ले। ओरोचिमारू जब भी इसे किसी पे भी यूज करता है वो बंदा ओरोचिमारू का स्लेव बन जाता है। एंड ओरोचिमारू उस बॉडी को पोजेस कर सकता है, अपने लाइफ सोर्स को उसमें डाल के उसके लाइफ सोर्स को हटा सकता है, उसके बॉडी पे काबू कर सकता है। इस सील का इस्तेमाल हमारे अनको, सासुके, किमेमारो एंड साउंड निंजा फोर पे हुआ था। ये सील अपने विक्टिम को इंसेन पावर एंड एक नया फॉर्म देती है जो कि ह्यूमन तो बिल्कुल नहीं है। हमारे सासुके पे सील ऑफ हेवन इस्तेमाल हुआ था, किमेमारो दी स्केलेटन गाई पे सील ऑफ अर्थ इस्तेमाल हुआ था, एंड साउंड निंजा फोर पे कौन सा सील इस्तेमाल हुआ किसी को पता नहीं। नेक्स्ट आता है रिवर्स फोर सिंबल सीलिंग। ये एक फुनजुत्सु का फॉर्म है जहां मरने वाला इंसान अपने चेस्ट के अराउंड एक ब्लैक स्पीयर फॉर्म करता है, जिसमें चार सिंबल्स होते हैं जिनका नाम है lesser yin, greater yin, lesser yang, greater yang. एक चाइनीज इंस्पिरेशन है ये सॉर्ट ऑफ। खैर जो भी इस ब्लैक स्पीयर के अराउंड होता है वो उस डेड बॉडी में ट्रैप हो जाता है जिस डेड बॉडी ने मरने के पहले इस जुत्सु को परफॉर्म किया है। Well yellow flash of the leaves ने इसका इस्तेमाल किया था नाइन टेल को naruto के बॉडी में ट्रैप करने के लिए। एंड इसको इस्तेमाल करने वाले के पास इंसेन अमाउंट ऑफ चक्रा शक्ति होनी चाहिए, उसका निशाना सटीक होना चाहिए एंड उसका फोकस बरकरार रहना चाहिए पूरे क्रिया के दौरान। नेक्स्ट आता है strenght of a hundred seal. ये टेक्निक लेडी सुनाडे ने इन्वेंट की थी एंड इनका मानना है कि कोई भी मेडिकल निंजा डायरेक्ट कॉम्बैट में टेक प्लेस नहीं लेगा अनलेस उसके पास काफी ज्यादा स्ट्रेंथ हो एंड उसने स्ट्रेंथ ऑफ हंड्रेड टेक्निक को मास्टर कर लिया हो। क्योंकि अगर ओवरऑल naruto में देखोगे तो ये एक ऐसा टेक्निक है जो कि तुम्हारे चक्रा कंट्रोल को काफी ज्यादा मैनेज करता है, जो वेस्ट ऑफ चक्रा एनर्जी उसको प्रिजर्व करते हुए, एंड ये एनर्जी हमेशा तुम्हारे फोरहेड में या फिर उस बॉडी पार्ट में स्टोर होते रहती है हर समय। एंड जब सही समय आता है तुम इस एनर्जी का इस्तेमाल कर सकते हो जो कि एक फ्यूचर प्रूफ है। अगर फ्यूचर तुम्हें काफी ज्यादा चोट लग जाती है या फिर तुम्हें कुछ ऐसे वुंड हो जाते हैं जो कि हील नहीं हो सकते जनरली, तो वो चक्रा एनर्जी उसे हील करने में मदद करेगी। सो ओवरऑल ये टेक्निक मेडिकल निंजास के फिजिकल एबिलिटीज को एंड मेडिकल एबिलिटीज को काफी ज्यादा इंप्रूव कर देती है। वेल इसका प्रूफ हमें फोर्थ ग्रेट निंजा वार में देखने को मिलता है लेडी सुनाडे वर्सेस मडारा के फाइट के बीच। एंड इस टेक्निक को अभी तक दो ही मेडिकल निंजा सक्सेसफुली मास्टर कर पाए हैं। पहली है जिन्होंने इसे डेवलप किया एंड दूसरी हमारी साकुरा। वेल हमारा जो नेक्स्ट जुत्सु आता
Leaf Village Secret Finger Jutsu!
वेल जो नेक्स्ट जुत्सु आता है हमारे लिस्ट में वो हमारे naruto ने बनाया है जिसका नाम है Rasenshuriken. ये one of the deadly attack है naruto का, जिसमें naruto डायरेक्टली अपने ओपोनेंट के चक्रा नेटवर्क पे अटैक करता है। Rasenshuriken जब भी अपने टारगेट को हिट करता है वो एक वॉर्टेक्स ऑफ विंड क्रिएट करता है। ये वॉर्टेक्स ऑफ विंड काफी ज्यादा डेडली है। ये अपने टारगेट के चक्रा नेटवर्क पे अटैक करता है एंड उसे इतनी ज्यादा गंभीर चोटें दे देता है कि वो बंदा कभी भी जुत्सु इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। वेल इस टेक्निक का इन्वेंशन naruto ने इसलिए किया था ताकि वो रासेनगन को एक लॉन्ग रेंज अटैक बना सके, उसको क्लोज कॉम्बैट से हटा के उसे लॉन्ग रेंज में यूज कर सके। एंड इसी के साथ ही अपने टारगेट को तो काफी ज्यादा इंजर करती है, लेकिन ये naruto को भी काफी इंजर करती है, जो कि हमें काकुजे के फाइट के साथ दिखता है। नंबर सिक्स पे आता है Multually Multiplying Explosive Tag. Well एक जिंदा बंदा इसे यूज कर सकता है, बट उसके मरने के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं। वेल हमारे लिस्ट में जो नेक्स्ट जुत्सु आता है वो है उचिहा क्लैन का मोस्ट पावरफुल दो जुत्सु, इसका नाम है IZANAMI. बाय the way जो इसको यूज करता है वो अपना एक आंख का सारिंगन खो देता है, उसकी रोशनी खो देता है, बट इससे जो एबिलिटीज मिलती हैं वो काफी ज्यादा पावरफुल एंड ट्रिकी होती हैं। लेकिन वो एबिलिटीज तो टेम्पररी है, लेकिन आपका एक हाथ से सारिंगन जाना, अंधा होना परमानेंट है। वेल इस पावर का इस्तेमाल करके उचिहा अपने ओपोनेंट को एक इन्फिनाइट जेंजुत्सु लूप में फंसा देते हैं, जहां की रियलिटी उचिहा कंट्रोल करेगा। एंड अगर सामने वाले बंदे को, टारगेट को ये समझ आ जाता है कि वो एक इल्यूशन में फंसा हुआ है, तो वो इल्यूशन उसके सोचे हुए रियलिटी के हिसाब से चेंज हो जाएगा। वेल इटाची का मानना है कि ये टेक्निक एंड इजानागी एक पेयर की तरह यूज होते हैं, जहाँ इजानागी डेस्टिनी बदलता है तो हमारा IZANAMI डेस्टिनी डिसाइड करता है। वेल एक बात बता दूं, मैंने बताई नहीं कि ये जो रैंकिंग चल रही है वो मेरे अकॉर्डिंग है, आप अपनी रैंकिंग कमेंट कर देना एंड ऑफेन तो बिल्कुल मत होना, क्योंकि नेक्स्ट आता है Reaper Death seal, the most powerful and deadly sealing jutsu, जिसे yellow flash of the leaf ने इन्वेंट किया था नाइन टेल्स के येन चक्रा को सील करने टाइम। इसके बाद naruto classic में थर्ड लॉर्ड होकागे ने इसका यूज किया था फर्स्ट एंड सेकंड होकागे को सील करने के लिए। इन्होंने इसका इस्तेमाल ओरोचिमारू पे भी किया था, बट वो भी केवल बच जाता है। वेल इस टेक्निक का जिससे भी इस्तेमाल होता है उस बंदे के सोल को एक शिनिगामी खा जाती है एंड उसके सोल के साथ जो इसे इस्तेमाल करता है उसके सोल को भी। एंड इसमें यूजर का मरना उतना ही सच है जितना नाइन टेल्स का मरना। नेक्स्ट आता है the eight inner gates formation. Personally काफी क्रेजी जुत्सु है, जिसमें the gate of opening, the gate of healing, the gate of life, the gate of pain, the gate of limit, the gate of view, the gate of wonder and finally the gate of death open होने लगते हैं। वेल इन गेट का काम है चक्रा फ्लो को कंट्रोल करना एंड उन्हें बैलेंस करके रखना। एंड इनके अनलॉक होते यूजर की पावर टेन टू ट्वेंटी एक्स बढ़ने लगती है हर एक गेट के साथ। इस टेक्निक को गाई सेंसेई के फादर साहब डाई ने इन्हें सिखाया था एंड इन्होंने अपने नेक्स्ट जनरेशन को, जिसका इस्तेमाल ली करता है गारा के फाइट के टाइम। एंड माना जाता है जो भी गेट ऑफ डेथ को ओपन कर लेता है वो जिंदा नहीं बचता है। वेल हमारे गाय सेंसेई बच जाते हैं क्योंकि उनके साथ naruto उजुमाकी था। Naruto Shippuden के चार सौ बीसवें एपिसोड में ये कहानी टेक प्लेस करती है, आप चाहो तो देख सकते हो। Next on the chart Edo Tensei, जिसे हम इम्प्योर वर्ल्ड रीइंकार्नेशन भी बोल सकते हैं। एंड बाय the way जिसको नहीं पता, इसका भी इन्वेंशन हमारे टोबिरामा सेंजू ने ही किया था, जिसमें मरे हुए इंसान को रीइंकार्नेट किया जा सकता है, जिसका इस्तेमाल टोबिरामा सेंजू उतने अच्छी तरह से नहीं कर पाते जितनी अच्छी तरह से हमारा फोर आई एंड वोल्डेमॉर्ट का चचेरा भाई करता है। फोर आईज इसका इस्तेमाल फोर ग्रेट निंजा वार के टाइम में करता है एंड ओरोचिमारू राह चलते कभी भी कहीं पे भी कर देता है। एंड जिसको भी रीइंकार्नेट किया जाता है इस टेक्निक का इस्तेमाल करके, उसको तुम डायरेक्टली नहीं मार सकते, उसके बॉडी को तुम जितनी बार डिस्ट्रॉय करोगे वो बॉडी फिर से रीजनरेट कर जाएगी। इसीलिए जिसे भी रीइंकार्नेट किया जाता है इस टेक्निक का इस्तेमाल करके, उसको तुमको सील करना पड़ेगा, जैसा कि हमारे थर्ड लॉर्ड होकागे करते हैं। Finally the most powerful and forbidden jutsu of all time. But उसे जानने के पहले मैं कुछ पांच छह जुत्सु है जिन्हें मैं शाउट आउट देना चाहता हूँ, जो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, बट रैंकिंग के कारण वो इस लिस्ट में इंक्लूड नहीं हो पाए। लाइक naruto का multi shadow jutsu, reanimation jutsu, earth grudge fear jutsu, twin snake sacrifice jutsu and और भी है कुछ, बट ये कुछ हैं जो काफी ज्यादा पावरफुल है एंड मुझे काफी ज्यादा फैसिनेट करते हैं। बट इन सब में सबसे पावरफुल जुत्सु है Rennei Tensei, also called Samsara of heavenly life technique. ये टेक्निक वही परफॉर्म कर सकता है जिसके पास रेनेगन है। वेल, रेनेगन अपने आप में ही काफी बड़ा टॉपिक है एंड जिसको इसके बारे में याद नहीं आ रहा है या फिर पता नहीं तो मैं उसे छोटे में बता दूं कि एक केके गेनकाई है। एंड ऐसा ही माना जाता है कि जो भी इसे पोजेस करता है वो गॉडली पावर को पोजेस करता है या फिर वो गॉड्स का अवतार है। ये टेक्निक काफी डेडली है जिसमें मरे हुए लोगों को जिंदा कर दिया जाता है, उन्हें रीइंकार्नेट किया नहीं जाता है बल्कि उन्हें जिंदा कर दिया जाता है एंड वो फिर से मर सकते हैं, वो एक मॉर्टल बॉडी में वापस आते हैं, उनकी बॉडी इमॉर्टल नहीं है, उन्हें सील नहीं करना पड़ेगा, उन्हें नॉर्मल जिस तरह से इंसान को मारा जाता है वैसे मारा जा सकता है, ना कि एडो टेंसाई के रीइंकार्नेटेड वर्जन की तरह। एंड पेन आर्क में हमारे काकाशी हटाके को इसका इस्तेमाल करके जिंदा किया जाता है एंड जो इसका इस्तेमाल करता है यूजर मारा जाएगा शायद, या अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, अगर मैं गलत हूँ तो कमेंट में बता देना कि तुम गलत बता रहे हो, जो यूज करता है वो मरता नहीं है। So that the top 10 forbidden jutsu of Naruto. तुम अपनी रैंकिंग कमेंट करके बता देना कि भाई तुम्हारी रैंकिंग क्या है, मेरे से मैच करती है या फिर नहीं करती है। एंड तुम बताओ तुम नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हो, चेनसो मैन पे, naruto पे, वन पीस पे, जिस चीज पे चाहोगे। बाय the way bleach पे वीडियो आने वाली है, चिंता मत करो, हम तुम्हारे लिए कंसर्न्ड हैं।